गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स हमने जेनेटिक्स शुरू किया था और मेंडल का काम आपको मैंने बताया कि कैसे उसने पी प्लांट के ऊपर जो है एक्सपेरिमेंट्स किए थे। Monohybrid cross की हमने बात की थी तो जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर एक कैरेक्टर लिया था ना उसने हाइट का, ठीक है, सेवन कैरेक्टर्स आपको बताए थे, उसने स्टडी किए, उनमें से एक कैरेक्टर था हाइट ऑफ द प्लांट और एक कैरेक्टर के दो ट्रेट्स होते थे। तो हाइट का जो कैरेक्टर है उसके दो ट्रेट क्या थे, टॉल और ड्वार्फ। कुछ प्लांट्स जो हैं वो टॉल होते थे ज़्यादातर जो है ना, और कुछ जो हैं वो ड्वार्फ होते थे। तो जब उसने क्रॉस किया ऐसे दो प्लांट्स के बीच में, ठीक है, एक टॉल प्लांट ले लिया, एक ड्वार्फ प्लांट ले लिया, उनके बीच में क्रॉस किया, ठीक है। क्रॉस करने का मतलब मैंने आपको बताया था कि या तो इसके पॉलन ग्रेन्स इस पर डाल दिए तो यहाँ पर बीज बना, है ना, सीड बना, उसको ग्रो किया उसने, फिर अगली जनरेशन उसको मिली। या फिर इसके पॉलन ग्रेन्स यहाँ डाल दो, है ना, तो यहाँ इस पेड़ में फ्रूट बनेगा और वो सीड्स बनेंगे तो उनको बीज दीजिए, है ना, किसी भी तरह से करें चाहे। तो इनको पेरेंट्स कहा है हमने, है ना, या फर्स्ट मतलब जिससे शुरुआत की हमने, एक टॉल प्लांट लिया, एक ड्वार्फ लिया, इनमें क्रॉस की, तो अगली जनरेशन में क्या हुआ कि हमें जितने भी प्लांट्स मिले वो सब के सब टॉल थे, है ना, मतलब छोटे प्लांट्स कोई भी नहीं थे उनमें, राइट। जैसे मान लो ये जो हमने क्रॉस किया था ना, इसमें कोई मान लीजिए पचास बीज बने होंगे, है ना, इस पेड़ में मान लो पाँच फलियाँ लगी, उनमें सब में दस दस दाने थे, है ना, तो पचास सीड्स थे, उनको बीजा, तो अगली जनरेशन में वो सारे पचास के पचास पेड़ जो थे वो सब टॉल थे, ठीक है। देन नेक्स्ट उसने क्या किया कि अब ये जो सारे टॉल प्लांट्स मिले इनको हमने एफ वन जनरेशन कहा था ना, ठीक है, फीलियल वन या first generation, first filial generation. अब ये सारे प्लांट्स टॉल हैं तो इनमें से कोई भी दो ले लो और उनमें क्रॉस पॉलिनेशन करवा दो, है ना, सारे ही टॉल हैं क्योंकि, तो ऐसे ही करता था मेंडल कि कोई दो ले लिए, उनमें क्रॉस पॉलिनेशन करा दी आपस में, और फिर दोबारा जो सीड बना उसको फिर बीजा, तो अगली जनरेशन आई, उसको उसने एफ टू जनरेशन कहा। और उसने क्या देखा कि अब की बार, है ना, मान लो अब उसने जितने भी प्लांट्स उगाए, मान लीजिए फोर्टी प्लांट्स उसने उगाए, है ना, तो फोर्टी प्लांट्स में से उसने क्या देखा कि थर्टी प्लांट्स जो थे वो टॉल थे और सिर्फ टेन जो थे वो ड्वार्फ थे, ठीक है। या इसको हम ऐसे कहें कि पच्चीस परसेंट जो होते थे मतलब वो ड्वार्फ निकले और सेवेंटी फाइव परसेंट जो थे वो टॉल थे, ना। तो ये एक क्रॉस का एग्जांपल है monohybrid है ना। Monohybrid का मतलब आपको बताया था जिसमें एक ही करेक्टर देख रहे हैं हम एट अ टाइम, उसकी सिर्फ हाइट देख रहे हैं पौधे की, ये नहीं देख रहे हैं कि उसमें फ्लावर्स कहाँ लग रहे हैं, एक्सिल में लग रहे हैं या टर्मिनल हैं, या फिर फ्लावर्स का कलर नहीं देख रहे हैं हम, है ना, सीड्स का कलर नहीं देख रहे, बाकी करेक्टर्स कुछ नहीं देख रहे हैं हम, सिर्फ उसकी हाइट पे फोकस कर रहे हैं। तो मेंडल ने ये देखा कि ये हुआ, है ना, यानी कि फर्स्ट जनरेशन एफ वन में सिर्फ सारे एक ही करेक्टर सामने आया। इनफैक्ट इसीलिए इसने इसको डोमिनेंट ट्रेट कहा था ना, टॉलनेस को डोमिनेंट ट्रेट कहा था और ड्वार्फ को रिसेसिव ट्रेट कहा था। एफ वन में सिर्फ डोमिनेंट ट्रेट देखने को मिला। एफ टू में क्या हुआ कि डोमिनेंट और रिसेसिव दोनों ट्रेट्स देखने को मिले, लेकिन फिर से डोमिनेंट ट्रेट जो था वो ज़्यादा देखने को मिला, है ना, चालीस में से तीस प्लांट्स में देखने को मिला, जबकि सिर्फ दस प्लांट्स या हम कहें पच्चीस परसेंट प्लांट्स में जो है रिसेसिव करेक्टर देखने को मिला। तो इसको एक्चुअली बोलते हैं रेशो, तभी हम लेते हैं, ठीक है। इसकी रेशो आती थी थ्री इज टू वन। कहने का मतलब है कि अगर चालीस पौधे हैं तो उसमें से तीस जो है टॉल होंगे, दस ड्वार्फ होंगे, है ना। और अगर हम मान लो, जैसे मान लो अगर एट्टी पौधे उसने किए हैं तो एट्टी पौधों में से क्या होगा, सिक्सटी जो हैं वो टॉल होंगे और ट्वेंटी ड्वार्फ होंगे। अगेन वही थ्री इज टू वन की रेशो आएगी ना, कहने का मतलब, ठीक है। अगर मान लो चार सौ पौधा उगा है, चार सौ पौधों में से तीन सौ जो हैं वो टॉल होंगे और सौ जो हैं वो ड्वार्फ होंगे, ठीक है। रेशो वही आ जाएगी वन इज टू थ्री या थ्री इज टू वन। तो हमेशा उसने देखा सभी Monohybrid cross में उसको यही रिजल्ट्स मिले। सभी क्रॉस का मतलब है ये तो सिर्फ उसने हाइट के लिए किया ना, इसी तरह से उसने बाकी सातों कैरेक्टर्स के लिए किया। फ्लावर कलर में भी उसने करके देखा, जैसे मान लो उसमें क्या किया उसने कि एक, एक प्लांट लिया जिसमें कलर्ड फ्लावर लगते थे, है ना, उसको क्रॉस कर दिया एक दूसरे प्लांट के साथ जिसमें वाइट फ्लावर्स लगे हुए थे। अब इसमें ये पेरेंट्स होंगे ना, ठीक है, एक पौधे में कलर्ड फूल लगे हुए थे, मान लो वॉयलेट कलर के, पिंक कलर के, दूसरा जो था उसमें वाइट कलर के फ्लावर्स थे। तो जब उसने क्रॉस किया इनको और वही बात कि बीज बने, बीजों को बीजा, अगली जनरेशन में उसने क्या देखा कि जितने भी पौधे तैयार हुए, अगेन मान लो सौ पौधा तैयार हुआ, तो वो सारे के सारे उन सब में कलर्ड फ्लावर्स लगते थे, ठीक है ना, एक ही करेक्टर सामने आता था जो डोमिनेंट वाला होता था। फिर वो क्या करता था, अब ये जो पौधे तैयार हुए हैं ना, इनमें सब में कलर्ड फ्लावर्स हैं, उनको आपस में क्रॉस पॉलिनेशन करवा देता था। तो फिर उसने क्या देखा, एफ टू में फिर से वही, यानी सेवेंटी सेवेंटी फाइव परसेंट जो है वो कलर्ड मिले उसको और ट्वेंटी फाइव परसेंट जो है वो वाइट मिले।
परसेंट आप समझ रहे हो ना, क्योंकि वो डिपेंड करेगा कितने प्लांट्स उगाए उसने, है ना। जैसे हमने कहा ना कि अगर सौ प्लांट्स उगाए हैं तो सौ प्लांट्स में से पचहत्तर जो हैं उनमें कलर्ड फूल देखने को मिले और पच्चीस में जो है उसको वाइट फ्लावर्स देखने को मिले। या वही बात की अगर 200 पौधा उसने उगाया तो 200 में से क्या हुआ कि 150 में कलर्ड थे और 50 में वाइट फ्लावर्स थे, है ना। तो रेशो का मतलब ये है। इसी तरह से बाकी भी जितने भी सेवन करेक्टर्स थे सब में उसको यही रिजल्ट्स देखने को मिले। इसमें जो मेन पॉइंट्स या हम कहें मेंडल्स ऑब्जर्वेशन की बात करें तो उसने क्या देखा, जैसे ये है ना कि एफ वन जनरेशन में all pea plants they were tall, है ना, और ड्वार्फ कोई भी नहीं था। सेकेंड उसकी ऑब्जर्वेशन क्या थी कि एफ वन में जो प्लांट्स थे they resembled either of its parents, है ना। ये एफ वन में जो भी प्लांट्स थे वो अपने पेरेंट्स में से किसी एक को रिजेंबल करते थे और किसी एक को किसको, डोमिनेंट वाले को बेसिकली। थर्ड ऑब्जर्वेशन उसने ये देखी कि एफ वन में जो कैरेक्टर नहीं दिखा था हमें, यानी कि ड्वार्फ का नहीं दिखा था, हमें दिख जाता है, it was expressed in F two generation, ठीक है। बेशक जो ड्वार्फनेस का कैरेक्टर था वो एफ वन में किसी भी प्लांट ने शो नहीं किया, है ना। या इस केस में हम कहें वाइट फ्लावर्स हमें कहीं भी देखने को नहीं मिले ना एफ वन में, लेकिन क्या हुआ एफ टू में वो दोबारा देखने को मिल जाते हैं। देन नेक्स्ट पॉइंट उसने ये कहा कि मिक्सिंग नहीं हुई ट्रेट्स की, है ना। ऐसा नहीं है कि टॉल और ड्वार्फ प्लांट्स उसने लिए थे तो कहीं उसको बीच में मीडियम हाइट वाले प्लांट्स मिल गए हों, नहीं, है ना। या तो प्लांट्स टॉल थे या ड्वार्फ थे, है ना, या बहुत मतलब बड़े थे या छोटे थे, बीच का मीडियम साइज, मतलब मिक्सिंग नहीं होती थी करेक्टर्स के, कहने का मतलब। और जो रेशो थी एफ वन इसकी Monohybrid cross की एफ टू रेशो जो थी वो कितनी थी, थ्री इज टू वन. जैसे मैंने आपको कहा डोमिनेंट ट्रेट वाले पचहत्तर परसेंट और रिसेसिव ट्रेट वाले पच्चीस परसेंट, ठीक है ना। तो इस तरह से उसको सभी क्रॉस में यही देखने को मिला। तो उसने इससे फिर अपने इन एक्सपेरिमेंट से कुछ इन्फ्रेंसेस निकाले, यानी कुछ रिजल्ट्स निकाले जो इस तरह से हैं, ठीक है। उसने क्या कहा कि he proposed that some factors pass down from the parent to the offsprings, है ना। उसने कहा कि कुछ तो है जो पेरेंट्स में से ऑफस्प्रिंग्स को जाता है, क्योंकि ये कैरेक्टर कैसे पास हो रहा है, ये जो टॉलनेस का कैरेक्टर है ये आगे कैसे जा रहा है, है ना। या ड्वार्फनेस का भी एफ वन में तो नहीं आया लेकिन एफ टू में तो आया ना सामने, इसका मतलब ये भी गया तो है आगे, अगली जनरेशन को पास हुआ है ये कैरेक्टर, ठीक है। तो कैसे ये पास होता है, इसने कहा कुछ तो है जो आगे ले जाता है इन कैरेक्टर्स को, उसको उसने नाम दिया फैक्टर्स, क्योंकि उस टाइम तक क्रोमोसोम्स का कोई पता नहीं था कि क्या होते हैं, ना ही जीन्स का पता था, ठीक है। आजकल हमें पता है कि ये काम मतलब कैसे जाते हैं आगे कैरेक्टर्स, जीन्स ले जाती हैं ना, डीएनए के जो सेगमेंट्स हैं उन्हीं को जीन्स कहते हैं, और उनके द्वारा ये कैरेक्टर्स अगली जनरेशन को पास होते हैं।
So nowadays these factors are called genes लेकिन उस टाइम मेंडल को नहीं पता था इनके बारे में कि क्या होते हैं क्रोमोसोम्स या क्या होते हैं जीन्स, है ना। सो, उसने उसको फैक्टर नाम दिया और साथ ही साथ उसने ये भी कहा कि जीन्स जो हैं वो कंट्रोल करती हैं इन कैरेक्टर्स को, मतलब फैक्टर्स जो हैं, है ना, और ये पेयर्स में होते हैं, ठीक है, पेयर्स में होते हैं जिसको उसने एलील्स कहा। इनफैक्ट जैसे मैं कह रही हूँ आपको कि अब हमें पता है ये चीज़ कि जीन्स क्या होती हैं, ठीक है, और जीन्स ये क्रोमोसोम है मान लीजिए, इसके अंदर क्रोमोसोम के अंदर क्या होता है, डीएनए ही होता है ना, हाईली कॉयल होके पैक हुआ होता है। तो और डीएनए के ही छोटे छोटे सेगमेंट्स हैं वही जीन्स कहलाती हैं बेसिकली, और एक क्रोमोसोम के ऊपर हज़ारों जीन्स हो सकती हैं, राइट। दूसरी बात, यहाँ पर आपको जो आपने प्लस वन में होमोलोगस क्रोमोसोम्स पढ़े हैं या मियोसिस पढ़ा है वो ज़रूर आना चाहिए, तभी आपको समझ आएगी जेनेटिक्स। होमोलोगस क्रोमोसोम्स अगर आपको याद हो तो हमने कहा था होमो मीन सेम, ये ऐसे क्रोमोसोम्स होते हैं जो बिल्कुल डिट्टो सेम होते हैं स्ट्रक्चर में, इनका हाइट वगैरह और नंबर ऑफ जीन्स जो है इनके ऊपर वो भी सेम होंगी, है ना। इनमें से हर होमोलोगस पेयर में से एक क्रोमोसोम हम फादर से इनहेरिट करते हैं, दूसरा मदर से इनहेरिट करते हैं। 23 क्रोमोसोम्स का एक सेट होता है, 23 का एक होता है ना, 23 का एक फादर से आएगा स्पर्म के थ्रू, एक दूसरा सेट जो है मदर से आता है एग के थ्रू। तो ये जो 23 क्रोमोसोम्स हैं प्लस ये जो 23 हैं ये सेम होते हैं ना ऑलमोस्ट, ठीक है। तो इनको होमोलोगस पेयर्स कहते हैं। और मियोसिस के टाइम इस तरह से ये अरेंज भी हो जाते हैं मेटाफेज में, अपने अपने जोड़ीदार के साथ आके इस ढंग से अरेंज हो जाते हैं ना। तो एलील्स की बात हम कर रहे थे कि एलील्स क्या होती हैं। देखिए हम कह रहे हैं कि जीन्स जो हैं वही कैरेक्टर्स को कंट्रोल करती हैं या आगे जाती हैं वो, है ना, गैमीट्स के थ्रू अगली जनरेशन को पास होती हैं। लेकिन हर जीन की दो एलील्स होती हैं, ये भी आपने याद रखना है, जो कि कहाँ होंगी, आमने सामने इन होमोलोगस क्रोमोसोम्स पे। जैसे मैंने कहा कि एक क्रोमोसोम मान लीजिए ये फादर से हमने इनहेरिट किया है और इसके ऊपर A B C D E F G, ये सात जीन्स हैं मान लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, इसके ऊपर ये सेवन जीन्स हैं। तो इसका जो होमोलोगस क्रोमोसोम है उस पर भी यही सेवन जीन्स होंगी, ठीक है, same A B C D F G, इस पे भी यही सेवन जीन्स होंगी। लेकिन क्या हो सकता है कि उस जीन की एलील्स कहते हैं हम इनको, वो हो सकता है डिफरेंट हो। जैसे यहाँ अगर कैपिटल ए है तो मे बी यहाँ स्मॉल ए हो, ठीक है, यहाँ बी है, हो सकता है यहाँ कैपिटल बी ही हो या स्मॉल भी हो सकता है, कुछ भी इस ढंग से मान लो मैं लिख देती हूँ ये ठीक है? तो होमोलोगस क्रोमोसोम्स के ऊपर जो जीन्स होती हैं, जीन्स तो सेम होती हैं, लेकिन उनकी एलील्स डिफरेंट हो सकती हैं, ठीक है? जैसे ये डोमिनेंट एलील है और ये रिसेसिव एलील है। अगर छोटा ए मैंने लिख दिया है तो वो रिसेसिव एलील है। उसी तरह से यहाँ पर कैपिटल डी स्मॉल डी है ना, यानी जीन तो सेम है, डी जीन है, लेकिन उसकी एलील यहाँ डोमिनेंट एलील है, इसके सामने यहाँ रिसेसिव एलील है। तो होमोलोगस क्रोमोसोम्स के ऊपर नंबर ऑफ जीन्स तो सेम होता है बिल्कुल, और उनकी पोजीशन भी, जैसे ए की पोजीशन यहाँ पे है तो इसकी भी यहीं होगी, एफ की पोजीशन यहाँ है तो इस पे भी एफ की पोजीशन यहीं होगी, है ना, आमने सामने। लेकिन क्या फ़र्क होता है कि डोमिनेंट और रिसेसिव का, ठीक है, तो उनको हम एलील्स कहते हैं, यानी एक ही जीन की ये दो फॉर्म्स होती हैं, right, which may be dominant और विच मे बी रिसेसिव। तो इनको कहते हैं एलील्स या एलीलोमॉर्फ्स, ठीक है। They are slightly different forms of the same gene. एक ही जीन की ये दो फॉर्म्स होती हैं एलील्स, जो कि होमोलोगस क्रोमोसोम्स पे आमने सामने होती हैं, ठीक है। तो अब यहाँ से बहुत से पॉइंट्स निकल कर आएंगे, यानी कि जीन्स हमने कहा कि पेयर्स में होती हैं, है ना, वही एलील्स, उसमें से एक डोमिनेंट हो सकती है, एक रिसेसिव हो सकती है। अब किसी भी ऑर्गेनिज्म में, इनफैक्ट अगर हम इसी का एग्जाम्पल लें, मटर का ही एग्जाम्पल लें हम, और ये जो हमने क्रॉस किया था, ठीक है, इस क्रॉस में आपको बता दें कि टॉल के लिए जैसे उसने जो पेरेंट टॉल था ना, क्योंकि उसने ये पहले ही बता दिया कि दो फॉर्म्स होती हैं जीन की, है ना, तो इस तरह से जो टॉल होगा प्लांट, दोनों एलील्स डोमिनेंट होती हैं, ठीक है। जो ड्वार्फ होता है उसके अंदर दोनों एलील्स रिसेसिव होती हैं। अगर आपको ये वाला याद हो सिंबल्स, ये सिंबल्स मैंने आपको बता चुकी हूँ पहले। टॉल के लिए हम कैपिटल टी लेते हैं, ड्वार्फ के लिए हम स्मॉल टी लेते हैं, ठीक है ना। तो लेकिन यहाँ डबल डबल क्यों लिख रही हूँ मैं इनको, because ये, क्योंकि ये आमने सामने इस तरह से जीन्स होती हैं ना होमोलोगस क्रोमोसोम्स पे, ठीक है। सो एवरी इंडिविजुअल उसके अंदर ये दो, मतलब उस जीन की दो फॉर्म्स होंगी। अब वो दोनों डोमिनेंट होती हैं या दोनों रिसेसिव होती हैं ये नहीं हमें पता, या हो सकता है एक डोमिनेंट हो एक रिसेसिव हो, ठीक है। तो इस तरह से अगर हम इस क्रॉस को दोबारा देखें तो हमने कहा था पेरेंट्स में से एक टॉल है एक ड्वार्फ है, और इनके बीच में क्रॉस किया, ठीक है, मेंडल ने क्रॉस करवाया और उसको क्या मिला, एफ वन में उसने क्या देखा कि जितने भी प्लांट्स थे वो सब के सब टॉल थे देखने में, ठीक है, देखने में वो सब टॉल थे, लेकिन ये अगर उनको सिंबल से लिखना हो तो उनमें क्या था, देखो इस प्लांट में एक कैरेक्टर ये अपने फादर से लेगा, एक मदर से लेगा, है ना? दोनों पेरेंट्स का एक एक मतलब गैमीट के ज़रिए एक फैक्टर यहाँ से आएगा, एक फैक्टर यहाँ से आएगा, ठीक है? तो F1 में जितने भी प्लांट्स बने थे उनके अंदर ये थी सिचुएशन, ठीक है? सिंबल की बात करें तो ऐसी सिचुएशन थी, लेकिन देखने में वो सब टॉल थे। और फिर क्या हुआ, F2 में, F2 में हमें 75% टॉल मिले थे ना, और 25% जो थे वो ड्वार्फ थे। अब आप यहीं से पता लग जाएगा आपको कि जो टॉल होते हैं देखने में वो या तो इस तरह के होते हैं या इस तरह के भी हो सकते हैं, ठीक है। टॉल जो प्लांट्स हैं उनमें या तो दोनों एलील्स डोमिनेंट भी हो सकती हैं या दोनों एलील्स में से एक डोमिनेंट एक रिसेसिव भी हो सकती है। ये भी टॉल दिखेगा, ये भी टॉल दिखेगा। लेकिन जो ड्वार्फ है उसमें दोनों एलील्स हमेशा ही रिसेसिव होती हैं, राइट। तो यहाँ पर भी जो रेशो मिली तो नेचुरली ड्वार्फ वाले तो ऐसे ही होंगे, जितने ड्वार्फ थे 25% जो थे ना, या हम कहें थ्री टू वन की रेशो, तो ड्वार्फ सारे ऐसे ही थे। टॉल की बात करें तो टॉल में क्या था, कुछ एक टॉल ऐसे थे और कुछ एक टॉल जो थे वो ऐसे थे, कुछ इस टाइप के थे, कुछ इस टाइप के थे, ठीक है। ये देखने में टॉल है। ये सिंबल्स की जो हम बात कर रहे हैं, यहाँ मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स आएंगी अब, ठीक है। उन टर्म्स को ध्यान से सुनना आपने। देखिए, हमने कहा कि कोई प्लांट अगर टॉल है तो उसके अंदर जो एलील्स हैं, टॉलनेस की जो एलील्स हैं, वो दोनों डोमिनेंट भी हो सकती हैं या एक डोमिनेंट और एक रिसेसिव भी हो सकती है। तो यहीं पे डेफिनेशन आता आ जाती है। ऐसे प्लांट को बोलते हैं होमोजाइगस, ठीक है। होमो मीन्स सेम, जिसमें कि दोनों एलील्स सेम हो किसी कैरेक्टर की, और इसको बोलते हैं हेटेरोजाइगस। हेटेरो मीन्स डिफरेंट, यानी जिसमें किसी एक कैरेक्टर की जो दो एलील्स हैं वो अलग अलग हों, एक डोमिनेंट हो और एक रिसेसिव हो, तो उसको बोलते हैं हेटेरोजाइगस। ये है होमोजाइगस। रही बात इसकी, तो ये भी होमोजाइगस है, ठीक है, क्योंकि इसमें भी एक ही कैरेक्टर की जो दोनों एलील्स हैं वो सेम है, ठीक है ना। बेशक वो रिसेसिव हैं दोनों, लेकिन है तो सेम, तो ये भी होमोजाइगस है। यानी ये होमोजाइगस डोमिनेंट है, ये होमोजाइगस रिसेसिव है, और ये हेटेरोजाइगस है, राइट। हेटेरोजाइगस या फिर इनको जो वर्ड यूज करते हैं इनके लिए हम हाइब्रिड्स कहते हैं इनको, ठीक है। हाइब्रिड है ना, ये इन दोनों का हाइब्रिड है, क्योंकि इसके पेरेंट्स डिफरेंट थे, एक टॉल था एक ड्वार्फ था, तो दोनों के क्रॉस से ये बना है, this is hybrid. और तभी हमने कहा इसने एक एलील यहाँ से ली है, एक एलील यहाँ से ली है, ये हेटेरोजाइगस है।
तो होमोजाइगस क्या होते हैं और हिट्रोजाइगस क्या होते हैं, ये डेफिनेशन आपको आनी चाहिए एक तो। दूसरा जो पॉइंट यहाँ से आ रहा है वो है जीनोटाइप और फिनोटाइप का, ठीक है। जीनोटाइप क्या होता है, देखो यही जो जीन्स किसी भी इंडिविजुअल के अंदर जो उसकी जीन्स कौन सी हैं, कितनी हैं, है ना, और किस तरह की हैं, वो उसका जीनोटाइप कहलाता है। और फिनोटाइप होता है जो बाहर से नज़र आता है, ठीक है, उस, उन जीन्स की वजह से वो दिखता कैसा है। जैसे कि इस केस में अगर हम देखें ना, इस प्लांट का जीनोटाइप क्या है, कैपिटल टी कैपिटल टी, और इस प्लांट का जीनोटाइप है कैपिटल टी स्मॉल टी। लेकिन फिनोटाइप की बात करें तो ये भी टॉल है, ये भी टॉल है देखने में, है ना, जो एक्सप्रेशन बाहर दिखता है उसको फिनोटाइप कहते हैं। तो इन दोनों का फिनोटाइप तो सेम है लेकिन जीनोटाइप अलग-अलग है। ये होमोजाइगस है, ये हिट्रोजाइगस है, ठीक है। जीनोटाइप आप देख ही रहे हो, इधर कैपिटल टी कैपिटल टी है, यहाँ कैपिटल टी स्मॉल टी है। तो जीनोटाइप दोनों का अलग है लेकिन फिनोटाइप सेम है। तो ये जो चार चीज़ें मैंने आपको बताई, इनके डेफिनेशंस आपको आनी चाहिए, ठीक है, होमोजाइगस, हिट्रोजाइगस और जीनोटाइप और फिनोटाइप, ठीक है। So alleles can be similar in case of, जैसे कि होमोजाइगस में सेम सेम होती हैं एलील्स, चाहे वो डोमिनेंट हो चाहे वो रिसेसिव हो, जबकि हेटेरोजाइगस के केस में एलील्स दे आर डिसिमिलर, एक उनमें से होमोजाइगस होगी, एक हिट्रो सॉरी एक डोमिनेंट होगी, एक रिसेसिव होगी, ठीक है। दूसरा उसने जीनोटाइप और फिनोटाइप बता दिया, है ना, जैसे ये कह रहा है ना कि this and this are called genotypes, यानी कि genetic makeup, while the term tall and dwarf जो हम कह रहे हैं वो उसका फिनोटाइप है, है ना, मतलब दिखता कैसा है वो, टॉल दिखता है या ड्वार्फ दिखता है, है ना, तो वो उसका फिनोटाइप होता है। जबकि अंदर उसके जीन्स किस तरह की हैं, क्या वो डोमिनेंट हैं या रिसेसिव हैं, वो उसका जीनोटाइप कहलाता है। सो, ये तो हुई, ये टर्म्स इंपॉर्टेंट हैं जो, बाकी डोमिनेंट फैक्टर रिसेसिव फैक्टर भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। जैसे इस केस में कैपिटल टी जो है वो डोमिनेंट फैक्टर है, स्मॉल टी जो है वो रिसेसिव फैक्टर है। वो क्यों? क्योंकि जब दोनों इकट्ठा हो जाते हैं, एक बड़ा टी और छोटा टी जब इकट्ठा होते हैं तो सामने क्या आता है, कौन सा ट्रेट आता है, सिर्फ टॉलनेस का ट्रेट आता है ना। ये अगर ये दोनों साथ आ जाएं, एक बड़ा टी और छोटा टी, तो कौन अपने आप को एक्सप्रेस करेगा? बड़ा टी टॉलनेस के लिए है, छोटा टी ड्वार्फनेस के लिए है, ठीक है। तो इस केस में कौन एक्सप्रेस कर रहा है, बड़ा टी, और ये सारे प्लांट्स देखने में टॉल हैं। जबकि छोटा टी ड्वार्फनेस के लिए होता है ना, लेकिन ड्वार्फनेस वाला कैरेक्टर यहाँ सामने आ ही नहीं रहा। दिस मीन्स कि this is the dominant factor, ठीक है। तो जितने भी सेवन करेक्टर्स थे, उनमें सब में ऐसा ही होगा, है ना? इन सब में ऐसा ही होगा। जैसे मान लो अगर बड़ा सी, छोटा सी इकट्ठा हो किसी प्लांट में तो उसका कौन सा कैरेक्टर सामने आएगा? सिर्फ़ कलर्ड फ्लावर्स का। या जैसे किसी प्लांट में मान लो एक एलील ये है, एक ये है, ठीक है? लेकिन क्या होगा उसमें फ्लावर्स कैसे लगेंगे? सारे के सारे एक्सिलरी पोजीशन पे लगेंगे, टर्मिनल नहीं लगेंगे, है ना? क्योंकि ये डोमिनेट कर जाता है, ये वाला जो ट्रेट है या ये वाली जो एलील है वो डोमिनेट करेगी और दूसरे के कैरेक्टर को सामने नहीं आने देती है, जब ये दोनों अगर साथ हों किसी हिट्रोजाइगस इंडिविजुअल में। सो, इस चीज़ को आपने ध्यान से समझ लीजिए, पहले अपने दिमाग में बिठा लो, तभी हम आगे चलेंगे। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। आप चाहें तो इसके क्रॉस Monohybrid cross करके आप इस ढंग से सभी कैरेक्टर्स के लिए कर सकते हो। जैसे टॉलनेस के लिए मैंने आपको करा दिया ना, वैसे ही ये कलर्ड और वाइट फ्लावर्स का हमने किया, तो यहाँ पर भी आप इसको भी प्रैक्टिस कर सकते हो कि कलर्ड फ्लावर ऐसा होगा, वाइट वाला ऐसा होगा। यहाँ पे बड़ा सी बड़ा सी आएगा, यहाँ छोटा सी और छोटा सी आएगा। This is, ये पेरेंट्स हैं, ठीक है, this is coloured, this is white. इनमें क्रॉस करेंगे तो एफ वन में क्या होगा, ऑल कलर्ड, सभी कलर्ड फ्लावर्स वाले ही मिलेंगे आपको। और उनका जीनोटाइप क्या होगा उसका, यहाँ से एक बड़ा सी आएगा, यहाँ से एक छोटा सी आएगा, तो उन सब का जीनोटाइप ऐसा होगा, ठीक है। और एफ टू में फिर क्या हो जाएगा, एफ टू में सेवेंटी फाइव परसेंट वही कलर्ड और ट्वेंटी फाइव परसेंट वाइट, यानी कि थ्री इस टू वन की रेशो मिलेगी। तो वाइट तो छोटा सी छोटा सी वाले ही होंगे, जो कलर्ड होंगे वो ऐसे भी हो सकते हैं, होमोजाइगस भी और हिट्रोजाइगस भी, ठीक है, दोनों तरह के हो सकते हैं। तो इसी तरह से बाकी कैरेक्टर्स के लिए भी आप क्रॉस की प्रैक्टिस कर सकते हो। जैसे एक्सिलरी फ्लावर्स की हमने बात की, एक्सिलरी फ्लावर वाला पौधा ऐसा होगा और टर्मिनल फ्लावर्स वाला जो है वो ऐसा होगा, है ना। और जब इनमें क्रॉस किया जाएगा तो एफ वन में जितने भी प्लांट्स होंगे, जैसे मैंने आपको कहा, वो एक कैरेक्टर इस पेरेंट से लेंगे, एक कैरेक्टर इस पेरेंट से लेंगे, तो वो सब के सब हाइब्रिड होंगे इस तरह के। लेकिन देखने में सिर्फ कौन सा कैरेक्टर सामने आएगा, एक्सिलरी फ्लावर्स वाला, ठीक है। और एफ टू में फिर वही थ्री इस टू वन की रेशो में आपको ये मिलेंगे, एक्सिलरी और टर्मिनल, ठीक है। एक्सिलरी ऐसे भी हो सकते हैं, ऐसे भी हो सकते हैं, और टर्मिनल वाले सारे ऐसे ही होंगे, राइट। तो इस तरह से आप बाकी कैरेक्टर्स के लिए भी प्रैक्टिस ज़रूर करो क्रॉस करना ये, क्योंकि आगे चलकर ये बढ़ता रहेगा और ज़्यादा। जब डाई हाइब्रिड क्रॉस करेंगे तो और मुश्किल लगता है, फिर ये समझ नहीं आता है, तो इसकी प्रैक्टिस ज़रूर कर लेना है आपने।